Hello everyone, my name is Trivesh and you are watching my YouTube channel. तो आज भी हम एक बहुत ही इंटरेस्टिंग इंटरव्यू की हेल्प से, थोड़े subtitles की हेल्प से, स्ट्रक्चर्स, फॉर्मेशंस, वर्ड्स, सेंटेंसेस वो सब सीखने वाले हैं। ग्रामर के रूल्स में आपको बताता हुआ चलूँगा कि अलग अलग सिनेरियोज में कैसे यूज़ उनको करना है, क्या यहाँ पे ग्रामर के रूल लगाए गए हैं। तो आप बहुत ही ध्यान से इस वीडियो को देखिएगा और फिर सजेस्ट करूँगा कोई नोट पैड नोटबुक लेकर बैठिए ताकि कोई भी ऐसी चीज़ जो आपको इंटरेस्टिंग लगती है आप नोट कर सकते हैं, ताकि आप ऐसी चीज़ों को अपनी कन्वर्सेशन में ऐड कर सकें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, पहला सेंटेंस है, अधिकतर लोग आपके बैकग्राउंड के बारे में नहीं जानते। सिंपल सेंटेंस है, ठीक है। प्रेजेंट इंडेफिनिट का सेंटेंस है, ठीक, और उसका प्रेजेंट इंडेफिनिट का नेगेटिव सेंटेंस है। फॉर्मेशन क्या होगी? पहली बात डूअर, मेन वर्ड, नॉट और एक्शन, ठीक है जी। और यहाँ पे डूअर कौन है? अधिकतर लोग, मतलब mostly people. Most of the का भी आप यूज़ कर सकते हो, most of the people, mostly people ऐसे यूज़ कर सकते हैं। तो ये एक डूअर है यहाँ पे। फिर मेन वर्ड आया डू, क्योंकि प्लूरल है तो डू लगेगा। फिर उसके साथ नॉट। अब एक्शन क्या है यहाँ पे? जानना। So mostly people do not know, mostly people don't know किस चीज़ के बारे में? आपके बैकग्राउंड के बारे में, अबाउट योर बैकग्राउंड, ठीक है। तो अबाउट का यूज़ हम किस लिए करते हैं? किसी चीज़ के बारे में। सो अबाउट योर बैकग्राउंड, आपके बैकग्राउंड के बारे में। अब बैकग्राउंड को मैंने बैकग्राउंड ऐसे ही लिखा रहने दिया क्योंकि शुद्ध शुद्ध हिंदी में लिखूंगा तो उसका पृष्ठभूमि शायद बने बनेगा और वो एक इतना समझ में नहीं आएगा, तो बैकग्राउंड समझ में आता है, तो इसलिए मैंने इसको बैकग्राउंड ही रहने दिया। अधिकतर लोग आपके बैकग्राउंड के बारे में नहीं जानते, mostly people don't know about your background. आपका जन्म अमृतसर में हुआ था, ठीक है, आपका जन्म अमृतसर में हुआ था। तो इस सेंटेंस को आप अगर चाहो, ठीक है, यू टुक बर्थ, इस तरीके से बना सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप बोलो सर पास्ट इंडेफिनिट में बनाना है तो इस तरीके से बना सकते हो। डू और main word action, you did take और टेक, टेक की सेकंड फॉर्म लगी क्योंकि डिड छुपा टुक बन गया। लेकिन इस तरीके के सेंटेंस ना हम सिंपल फॉर्मेशन में ज़्यादा रखते हैं, ठीक है, he is born, he was born, इस तरीके से। सो, आपका जन्म अमृतसर में हुआ था, सो यू वर बॉर्न। अब ये क्या है, ये जो आ, बताया गया है ये एक कंडीशन बताई गई है, सिंपल पास्ट के फॉर्मेशन में हमने रख दिया, ठीक है, इस तरीके से। सो, किसकी बात कर रहे हैं, फिर मेन वर्ड, फिर वो क्या हुआ था, ये फॉर्मेशन होती है सिंपल पास्ट के सेंटेंस के, फिर कोई भी सिंपल प्रेजेंट का भी हो। किसकी बात करें, मेन वर्ड, फिर वो क्या हुआ है, क्या है वो, इस तरीके से। तो पास्ट की बात करें तो किसकी बात, फिर मेन वर्ड, फिर वो क्या था, ठीक है। सो आपका जन्म अमृतसर में हुआ था, मतलब आप अमृतसर में पैदा हुए थे, तो किसकी बात करें, आपकी, यू, फिर उसके साथ मेन वर्ड लगेगा, वॉज वर में से वर लगेगा, वर, फिर बॉर्न, क्या हुए थे, पैदा। सो यू वर बॉर्न, आप पैदा हुए थे इन अमृतसर, अमृतसर में।
और आपके दो भाई बहन हैं, ठीक है। अब देखो मेरा कुछ है या आपका कुछ है, इस सेंटेंस के फॉर्मेशन में हम मेन वर्ड क्या, सॉरी, जो एक्शन होता है वो क्या लेकर चलते हैं, हैव, ठीक है। होते ये सेंटेंस इंडेफिनिट की फॉर्म में ही है, प्रेजेंट इंडेफिनिट या पास्ट इंडेफिनिट, लेकिन यहाँ पे एक्शन जो लेकर चलते हैं हम हैव लेकर चलते हैं, ठीक है। सो आपके दो भाई बहन हैं। अब भाई बहन को हम क्या बोलते हैं, सिबलिंग, राइट, सिबलिंग्स। सो आपके दो भाई बहन हैं, you have, so doer main word action की ही फॉर्मेशन है। डूअर कौन है, यू, आपके यहाँ। फिर लगेगा यहाँ पे do, you के साथ डू लगेगा, और फिर एक्शन है कोई चीज़ मेरे पास है तो हैव, सिंपल है तो डू छुपा हुआ है हैव के अंदर। यू हैव टू सिबलिंग्स, आपके दो भाई बहन हैं। अगर यहाँ पे, अ, एक सिंगुलर होता कि उसके दो भाई बहन हैं, सो ही आता, फिर डज आता और फिर हैव आता। डज छुपता हैव के अंदर, वो हैज़ बन जाता, ही हैज़ टू सिबलिंग्स। अगर यही सेंटेंस का नेगेटिव मैं बनाऊं, ठीक है, सो डज बाहर निकलेगा नॉट के साथ, so he does not have आएगा, क्योंकि हैज़ में से डज बाहर निकल गया है, right. So you were born in Amritsar and you have two siblings. आपका जन्म अमृतसर में हुआ था, आप अमृतसर में पैदा हुए थे और आपके दो भाई बहन हैं, and you have two siblings. अभी कह रहा हाँ मेरे बड़े भाई पुलिस में हैं, पुलिस में हैं, ठीक है। सो मेरे बड़े भाई पुलिस में हैं, इसके अंदर कोई एक्शन नहीं है, तो ये सेंटेंस कौन सा हुआ, ये सिंपल प्रेजेंट सेंटेंस है। सो हाँ के लिए यस लगा के साइड में रख दो। सेंटेंस पकड़ते हैं, मेरे बड़े भाई पुलिस में हैं, ठीक है। सो यहाँ पे फॉर्मेशन क्या होगी जो मैंने अभी बताई थी, किसकी बात कर रहे हैं, फिर मेन वर्ड, फिर वो क्या है, राइट। सो मेरे बड़े भाई पुलिस में हैं, किसकी बात कर रहे हैं, मेरे बड़े भाई, माई एल्डर ब्रदर। अब सिंगुलर है तो इज, क्योंकि एक ही है, सो इज लगा। अब वो क्या है, पुलिस में, पुलिस में है, so in police, so my elder brother is in police, मेरे बड़े भाई पुलिस में है और मेरी बहन की शादी हो चुकी है। अब यहाँ पे अगर आपको, अ, इस सेंटेंस को प्रेजेंट परफेक्ट में लेना हो आप ले सकते हो, ठीक है, हैज़ गॉट मैरिड, इस तरीके से आप बना सकते हो कि my sister has got married, कि मेरी बहन की शादी हो चुकी है, ऐसे बन जाएगा। और अगर आप इस सेंटेंस को चाहो तो आप सिंपल प्रेजेंट में भी बना सकते हो कि मेरी बहन शादीशुदा है, इस तरीके से, ठीक है। सो सिंपल प्रेजेंट में मैंने बनाया हुआ है, यहाँ पे किसकी बात कर रहे हैं, फिर मेन वर्ड, फिर वो क्या है। सो माई एल्डर सिस्टर की बात कर रहे हैं, सॉरी माई सिस्टर की बात कर रहे हैं, मेरी बहन, माई सिस्टर। अब सिंगुलर है तो इज लगा, अब वो क्या है, शादीशुदा, शादी हो गई है, so married, so my sister is married, ठीक है। दोनों ही सेंटेंस सिंपल प्रेजेंट के फॉर्मेशन में हमने बना दिए हैं। पूरा सेंटेंस क्या बना, हाँ मेरे बड़े भाई पुलिस में हैं और मेरी बहन की शादी हो चुकी है। Yes my elder brother is in police and my sister is married. Yes my elder brother is in police and my sister is married.
मेरे पिता पुलिस में थे, ठीक है, मेरे पिता पुलिस में थे। अब इसके अंदर भी कोई एक्शन नहीं है, सिर्फ बात कर रहे हैं किसी की कि वो क्या था, कहाँ था, इस तरीके से, ठीक है। सो मेरे पिता पुलिस में थे, तो किसकी बात करें, फिर मेन वर्ड, फिर वो क्या थे, वही। तो मेरे पिता की बात करें, माय फादर सिंगुलर है, सो वॉज, क्योंकि पास्ट की बात करें, सिंपल पास्ट है, सो वॉज। अब वो क्या थे, पुलिस में, in police, my father was in police, ठीक है। अब ये कह रहा है आपके पिता ने कैसे खुलासा किया कि उन्हें कैंसर है, ठीक है। अब इस खुलासे करने को हम इंग्लिश में बोलते हैं डिस्क्लोज, डिस्क्लोज करना, राइट। सेंटेंस कौन सा है, इसमें दो सेंटेंस हैं, ठीक है, इसके अंदर दो सेंटेंस हैं। पहला सेंटेंस जो है कि आपके पिता ने कैसे खुलासा किया, सेकंड उन्हें कैंसर है। तो जो पहला वाला है उसको हम पहले बनाते हैं, आपके पिता ने कैसे खुलासा किया। सेंटेंस कौन सा है, सेंटेंस है आपका पास्ट इंडेफिनिट। पास्ट इंडेफिनिट का कौन सा सेंटेंस है, सवाल पूछा जा रहा है जिसका जवाब मैं हाँ या ना में नहीं दे सकता। फॉर्मेशन क्या होती है, पहले क्वेश्चन वर्ड, फिर मेन वर्ड, फिर डूअर और फिर एक्शन, ठीक है, इस तरीके से। सो, इसमें क्वेश्चन वर्ड क्या है, आपके पिता ने कैसे खुलासा किया, क्वेश्चन वर्ड है कैसे, हाउ, फिर मेन वर्ड आएगा डिड, ठीक है, फिर डूअर आएगा, डूअर कौन है, आपके पिता, योर फादर, ठीक है, हाउ डिड योर फादर। अब एक्शन क्या है, खुलासा करना, disclose. So how did your father disclose, कि तुम्हारे पिताजी ने, आपके पिताजी ने कैसे खुलासा किया कि उन्हें कैंसर है। की के लिए दैट लगा के रख दो साइड में, उन्हें कैंसर है। अब वही वाला सेंटेंस आ गया कि किसी के पास कुछ है, किसी को कुछ है, तो वही यहाँ पे एक्शन क्या है हमारा, हैव, ठीक है, हैव है हमारा एक्शन, उन्हें कैंसर है। तो मैंने बताया कि इंडेफिनिट का सेंटेंस होता है लेकिन एक्शन हैव होता है, तो ये प्रेजेंट इंडेफिनिट की फॉर्म में बनेगा। So doer main word action, doer कौन है, ही, ठीक है, उन्हें, ही, फिर लगेगा डज, मेन वर्ड डज लगेगा ही के साथ, फिर एक्शन मैंने बताया have, so he does have cancer, ये आएगा, लेकिन सेंटेंस सिंपल है तो जो डज है वो छुपा हैव के अंदर और वो हैज बन गया, राइट। सो आपके पिता को, आपने, आपके पिता ने कैसे खुलासा किया कि उन्हें कैंसर है, how did your father disclose that he has cancer, right. अब ये कह रहा है उनका ऑपरेशन हुआ था। अब ये सेंटेंस आप चाहो तो पैसिव फॉर्म में भी बना सकते हो, ठीक है, his operation was done, he was operated, मतलब चलो ये तो ही वॉज ऑपरेटेड तो बहुत कंफ्यूज, कंफ्यूज कर देगा आपको। हिज ऑपरेशन वॉज डन, उनका ऑपरेशन किया गया था। ये सेंटेंस पास्ट के फॉर्म में भी बन सकता है, ठीक है, मतलब सॉरी पास्ट के पैसिव के फॉर्म में भी बन सकता है कि पैसिव की फॉर्म में बना देते हैं, किसने करा है उस पर तो हमने जोर ही नहीं दिया, ठीक है। और ये सेंटेंस आपका एक एक्टिव की फॉर्मेशन में बन सकता है, लेकिन यहाँ पे कि उनका ऑपरेशन हुआ था, उनका एक ऑपरेशन था, इस फॉर्म में बनेगा ये सेंटेंस।
राइट। एक तो मैंने बता दिया, ठीक है, कि, अ, जो मैंने पैसिव के फॉर्म में बताया वो तो मैंने एक बता दिया कि उनका ऑपरेशन हुआ था, ठीक है, हिज ऑपरेशन वॉज डन, इस तरीके से। सेकंड है ही हैड एन ऑपरेशन। अब ये सेंटेंस कौन सा है? ये पास्ट इंडेफिनिट का सेंटेंस है। इसमें जो मैंने एक्शन लिया है वो लिया है हैव, कि उनका कुछ था, इस तरीके से, राइट। सो यहाँ पे फॉर्मेशन क्या बनी? डूअर मेन वर्ड एक्शन की। सो डूअर कौन है यहाँ पे? ही, ठीक है, कि उनका था कुछ, उस तरीके से इंडेफिनिट के फॉर्म में बनाया, पास्ट इंडेफिनिट के फॉर्म में ही। फिर आया हमारा मेन वर्ड डिड, और फिर एक्शन क्या लिया? हैव। अब हैव के अंदर डिड छुपा तो हैव की सेकेंड फॉर्म बन गई विच इज हैड, ठीक है। So he had an operation, कि उनका एक ऑपरेशन हुआ था, ये इस तरीके से बन गया, ठीक है। सो उनका ऑपरेशन हुआ था, ही हैड एन ऑपरेशन। डॉक्टरों ने, डॉक्टरों ने हमें बताया, ठीक है, डॉक्टरों ने हमें बताया। पास्ट इंडेफिनिट सेंटेंस है, डूअर मेन वर्ड एक्शन की फॉर्मेशन रहेगी। सो डूअर कौन है? डॉक्टर्स, डॉक्टर ने बताया। सो डॉक्टर्स, फिर मेन वर्ड लगेगा डिड, एक्शन क्या है? बताना, टेल, ठीक है। सो यहाँ पे क्या हुआ? डिड छुपा टेल के अंदर, सेकंड फॉर्म बन गई डॉक्टर्स टोल्ड अस, डॉक्टरों ने हमें बताया कि, दैट लगाओ, साइड में रख दो की के लिए, उनके शरीर से लिया गया हिस्सा, ठीक है, उनके शरीर से लिया गया हिस्सा। अब किसने लिया है इस पे जोर ही नहीं है, ये एक टिपिकल पैसिव सेंटेंस है, ठीक है, ठीक। So the, uh, the part taken from his body, अब ये टेकन क्या है? The part which has been taken, which was taken, ये सेंटेंस इस तरीके से बनेगा। लेकिन कंप्रेसिव लैंग्वेज में यहाँ पे आप देखो, the part taken from his body, उनकी शरीर से लिया हुआ, ठीक है, द पार्ट को रखा है साइड में कि, कि हिस्सा, ठीक है, टेकन फ्रॉम हिज बॉडी, उनकी शरीर से लिया हुआ। अब हुआ हुआ वाली कंडीशन के लिए मैंने कई बार बताया हुआ है कि ऐसे कंडीशंस में ना फॉर्म चेंज हो जाती है, ठीक है। The painted wall is looking good, मैंने यहाँ पे ये बोला पेंटेड वॉल मतलब पेंट हुई हुई, ठीक है, इस तरीके से, ठीक। सो द पार्ट, हिस्सा, टेकन फ्रॉम हिज बॉडी, उनके शरीर से लिया हुआ, इस तरीके से बना कि उनके शरीर से लिया हुआ हिस्सा, the part taken from his body पहले शोध के लिए भेजा जाएगा। अब कौन भेजेगा इसके ऊपर जोर नहीं है, ये एक टिपिकल पैसिव सेंटेंस है। तो मेरे पास ना कमेंट भी आई थी दो दिन, अ, दो तीन दिन पहले शायद कि पैसिव के जो सेंटेंसेस हैं वो भी बताओ। तो ये पैसिव सेंटेंस ही होते हैं। इसके ऊपर यार मैं अलग से वीडियो बनाना चाह रहा हूँ, लेकिन दूसरे चैनल पे ही आए, आएंगी जो मेरा दूसरा चैनल है, राइट। पहले शोध से, पहले शोध के लिए भेजा जाएगा, ठीक है। तो ये सेंटेंस कौन सा है? ये फ्यूचर का सेंटेंस है और पैसिव सेंटेंस है। पैसिव सेंटेंस आपके दिमाग में आते के साथ ही सबसे पहले ये समझ में आ जाना चाहिए एक्शन की थर्ड फॉर्म, राइट। अब ये फ्यूचर का सिंपल है, ठीक है, तो विल बी का यूज होगा और थर्ड फॉर्म लगेगी। सो, पहले शोध के लिए भेजा जाएगा, विल बी सेंट, भेजा जाएगा फॉर रिसर्च फर्स्ट, ठीक है। अब इस फर्स्ट को आप चाहो तो पहले भी लगा सकते थे, फर्स्ट पहले लगाया, फर्स्टली या फिर फर्स्ट लगा के साइड में कर दो, शोध के लिए भेजा जाएगा, ये है हमारा सेंटेंस, ठीक है। So will be sent for research, शोध होती है रिसर्च। जब डॉक्टरों ने हमें कैंसर के बारे में बताया, सेंटेंस कौन सा है? सेंटेंस है ये आपका पास्ट इंडेफिनिट, ठीक है जी। डूअर से सेंटेंस उठाते हैं, डॉक्टरों ने हमें कैंसर के बारे में बताया। अब इससे पहले क्या है, जब, जब के लिए वैन लगाओ, साइड में रख दो, क्योंकि ये सवाल नहीं है, ठीक है। सो जब के लिए यहाँ वैन लगाया, रख दिया। डॉक्टरों ने हमें कैंसर के बारे में बताया, तो पास्ट इंडेफिनिट सेंटेंस ही है। डूअर मेन वर्ड एक्शन की फॉर्मेशन रहेगी। डूअर कौन है? डॉक्टर्स। सो डॉक्टर्स, फिर आएगा डिड मेन वर्ड, फिर एक्शन क्या है? बताना, टेल। लेकिन यहाँ डिड छुपा टेल के अंदर और वो टोल्ड बन गया second form. So when doctors told us, जब डॉक्टरों ने हमें बताया कैंसर के बारे में, अबाउट कैंसर, बाहर हम सब भावुक थे, ठीक है। अब भावुक क्या होता है? इमोशनल। डूअर से उठाते हैं, मतलब किसकी बात करें, हम सब भावुक थे। इससे पहले क्या बना? बाहर। अब बाहर के लिए हमने आउटसाइड लगाया और उसको साइड में रख दो, हम सब भावुक थे, ठीक है। अब ये सेंटेंस है आपका सिंपल पास्ट, कोई एक्शन नहीं है इसमें। तो किसकी बात कर रहे हैं? फिर मेन वर्ड, फिर, फिर वहाँ वो, फिर वो क्या थे, राइट। सो किसकी बात कर रहे हैं? हम सब, वी ऑल, ठीक है। प्लूरल है तो मेन वर्ड लगेगा वर, वी ऑल वर। अब हम सब क्या थे? भावुक, इमोशनल, ठीक है। सो बाहर हम सब भावुक थे, outside we were, we all were emotional, ठीक है। अब ये आउटसाइड आप बाद में भी लगा सकते हो, मैंने बताया हुआ है, ऐसी चीज़ें आप शुरू में भी लगा सकते हो, बाद में भी लगा सकते हो। So we all were emotional outside, ऐसे भी बता सकते हैं, outside we all were emotional, ऐसे भी बता सकते हैं। फिर मैं अंदर गया और ये एक फिल्मी सीन जैसा था, ठीक है। दो सेंटेंसेस है इसके अंदर। फिर मैं अंदर गया, तो फिर मैं अंदर गया, इसको बनाते हैं, पहले डूअर से लेते हैं, मैं अंदर गया, उससे पहले गया फिर, इसके लिए देन लगाओ और साइड में कर दो, ठीक है। मैं अंदर गया, सेंटेंस है पास्ट इंडेफिनिट का simple. So doer main word action, doer कौन है? आई, फिर मेन वर्ड डिड, एक्शन है गो, जाना, ठीक है। सो डिड छुपा गो के अंदर, सेकंड फॉर्म बन गई वेंट, गो की second form went. So I went inside, मैं अंदर गया, तो पूरा क्या बना, फिर मैं अंदर गया, देन आई वेंट इनसाइड। और ये एक फिल्मी सीन जैसा था। अब और के लिए एंड लगा के रख दो साइड में, सेंटेंस उठाते हैं, ये एक फिल्मी सीन जैसा था। सेंटेंस कौन सा है? सेंटेंस है आपका सिंपल पास्ट, कोई एक्शन नहीं है इसके अंदर, सिर्फ एक स्टेट एक कंडीशन की बात कर रहे हैं। सो किसकी बात कर रहे हैं? फिर मेन वर्ड, फिर वो क्या था, राइट।
सो ये एक फिल्मी सीन जैसा था, इसमें किसकी बात करें, ये की, ठीक है। सो इट लगाया, सीन की बात करें तो इट लगाया, ठीक है, मेन वर्ड लगेगा, सिंगुलर है वॉज। अब वो क्या था, फिल्मी सीन जैसा, सो लाइक अ फिल्मी सीन, ठीक है, जैसा के लिए काइंड ऑफ, लाइक, आप इन चीज़ों का यूज़ कर सकते हैं। सो पूरा सेंटेंस बना, फिर मैं अंदर गया और ये एक फिल्मी सीन जैसा था। Then I went inside and it was like a filmy scene. जैसे हमें रोगी को कैंसर के बारे में बताना नहीं है, ठीक है, इस तरीके से। अब मैंने एक वीडियो बनाई थी सपोज टू के ऊपर, यहाँ पे आप शुड का भी यूज़ कर सकते हो कि हमें नहीं बताना चाहिए, उस वाले सेंस में अगर कुछ ना समझ में आए तो शुड का भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन जो अप्रोप्रिएट यूज़ होगा यहाँ पे वो सपोज टू का यूज़ होगा कि हमें ये नहीं करना है, हमें ये नहीं बताना है, हमें ये नहीं करना है, उस तरीके से हमें नहीं जाना चाहिए, हमें नहीं जाना है, वो वाला, ठीक है। जैसे लाइक, इसको रख, रख के लाइक के लिए, मतलब जैसे के लिए लाइक बनाया, रख दो साइड में। सेंटेंस पकड़ते हैं, हमें रोगी को कैंसर के बारे में नहीं बताना है, ठीक है। तो यहाँ पे जो सेंटेंस है ये प्रेजेंट की फॉर्म में है, ठीक है, तो इज एम आर का यूज होगा, क्योंकि सपोज टू का जब भी आप यूज करते हैं, ठीक है, तो यहाँ पे is am are was were will be का यूज होता है, जो आपकी सिंपल स्टेट के अंदर यूज होते हैं, ठीक है। सो मतलब किसको नहीं करना है, डूअर आएगा, फिर मेन वर्ड आएगा, फिर नॉट आएगा, फिर सपोज टू आएगा, और फिर क्या नहीं करना है वो आएगा। सपोज टू का यूज इस तरीके से होता है। तो डूअर कौन है, वी, हमें नहीं बताना वी, वी के साथ क्या लगेगा, आर, ठीक है, क्योंकि प्लूरल है तो आर लगेगा। फिर आएगा नॉट, वी आर नॉट, अब आएगा सपोज टू, ठीक है। तो यहाँ पे जो एक्शन की फॉर्म में यूज हो रहा है ना, एक्शन कि हमें ये नहीं करना है, सो सपोज टू यहाँ पे एक्शन की तरह यूज होगा, समझ रहे हो। So doer main word not action, यही फॉर्मेशन बनेगी यहाँ पे। सो डूअर कौन है, हम, मेन वर्ड आर, फिर नॉट, अब एक्शन लिया suppose to, we are not suppose to. अब हम क्या, हमें क्या नहीं करना है, we are not suppose to tell, ठीक है, tell the patient about cancer, ये भी सेंटेंस सही है। We are not suppose to tell about cancer to patient, ये भी सही है, ठीक है। तो यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना है। सो यहाँ पे जो हमने एक्शन लिया है ना, वो एक्शन है यहाँ पे कि कोई चीज़ करनी नहीं है, ऐसा नहीं करना है। तो यहाँ पे सपोज टू एक एक्शन की तरह यूज हुआ है। जैसे कि मैं बोलूँ मुझे करना पड़ता है, तो यहाँ पे एक्शन की तरह हम क्या यूज करते हैं, हैव टू, ठीक है, हैव टू, हैज टू, ये यूज करते हैं। लेकिन यहाँ पे यूज हुआ suppose to. So we are not suppose to tell about cancer to patient, जैसे हमें रोगी को कैंसर के बारे में नहीं बताना है।
फिर पापा ने पूछा, ठीक है, अब फिर के लिए then लगा के साइड में रख देते हैं, डूअर से उठाते हैं। पापा ने पूछा, पास्ट इंडेफिनिट सेंटेंस है, doer main word action. So पापा मतलब मेरे पापा ने, so my father did ask, did छुपा आस्क के अंदर, सेकंड फॉर्म बन गई asked. Then my father asked, फिर मेरे पिताजी ने पूछा, पापा ने पूछा, मुझे कैंसर है ना, आई हैव कैंसर राइट, ठीक है। अब मुझे कुछ है, मैंने वही बताया यहाँ पे एक्शन यूज होगा हैव, ठीक है। सो मुझे कुछ है तो इंडेफिनिट की फॉर्म में है और एक्शन हैव है। So doer main word action, doer कौन है, I, main word do, action have, do छुपा हैव के अंदर और कोई चेंज नहीं आया। I have cancer right, right का यूज हुआ ना के तौर पे, है ना, कैजुअल टोन में, ठीक है। अगर इसका फॉर्म, इसकी अगर मैं बात करूं कि इसको फॉर्मली कैसे बोलेंगे तो आप कमेंट बॉक्स में लिखना, मुझे पता है दो चार कमेंट्स तो आएंगे, लोगों ने सुनी होगी ये बात मेरी और वो करेंगे कि इस राइट की जगह अगर मैं इसको फॉर्मल कंडीशन में बोलूँ तो कैसे हम बोलेंगे, क्योंकि इस चीज़ को मैंने कई बार बताया हुआ है और लोग कमेंट करते हैं विच आई रियली लाइक, ठीक है। सो फिर पापा ने पूछा मुझे कैंसर है ना, then my father asked I have cancer right, मैं चौंक गया, ठीक है। अब मैं चौंक गया, अब ये चीज़ बहुत प्यारी है, ठीक है। जैसे हम बोलते हैं ना कि मैं सरप्राइज हो गया, तो यहाँ पे मैं अपनी फॉर्म की बात बता रहा हूँ कि मैं उस कंडीशन के अंदर था, मैं उदास हो गया। तो यहाँ पे गया के लिए आपको कुछ नहीं लगाना है, I went, ना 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 ना, ऐसे नहीं बताएंगे। यहाँ पे एक कंडीशन की, एक स्टेट की बात चलती है, हमेशा याद रखना, ठीक है। एक फिजिकल इमोशन की जब बात चले ना, एक इमोशन की बात चले, तो यहाँ पे आप इसको कोशिश करना कि सिंपल वाली फॉर्मेशन में रखो, ठीक है। मैं खुश हो गया, सो आई वेंट हैप्पी, ना ये गलत है, आई वॉज हैप्पी, सिंपल कि मैं खुश था। तो यहाँ पे मैं चौंक गया, तो मैं किस कंडीशन के अंदर था उस तरीके से बनेगा। सो ये सिंपल पास्ट के फॉर्मेशन में बनेगा। किसकी बात कर रहे हैं, फिर मेन वर्ड, फिर मैं किस कंडीशन में था, ठीक है। सो किसकी बात कर रहे हैं, मैं, आई, उसके साथ लगेगा वॉज। अब मैं किस कंडीशन में था, चौंकने वाली, शॉक, तो इसमें लगेगा शॉक्ड, ठीक है। आई वॉज शॉक्ड, मैं चौंक गया। अब मैं उन्हें क्या जवाब दूं, ठीक है, अब मैं उन्हें क्या जवाब दूं, इसको अगर टिपिकली आप ट्रांसलेट करने के लिए बैठोगे तो कंफ्यूज हो जाओगे। ऐसे सेंटेंसेस को पहले आपको तोड़ना होगा एक ऐसी लैंग्वेज में विच इज, मतलब जिसको आप ट्रांसलेट कर सकते हो, ठीक है, which is easy for you to translate, which is translatable actually, ठीक है। सो अब मैं उन्हें क्या जवाब दूं, सेंटेंस बनेगा कि अब मुझे उनको क्या जवाब देना चाहिए, ठीक है, अब मुझे उनको क्या जवाब देना चाहिए, ठीक। अब अब के लिए पहले मतलब डूअर से उठाते हैं कि मुझे उन्हें क्या जवाब देना चाहिए, उससे पहले है हमारा अब। इस अब के लिए नाउ, अगर आप चाहो तो पहले लगा दो, चाहो तो बाद में लगा दो, ठीक है। सेंटेंस उठाते हैं, मुझे उन्हें क्या जवाब देना चाहिए। अब यहाँ पे एक्शन क्या है, ठीक है, जवाब देना। सेंटेंस का मेन वर्ड क्या है, ये शुड वाला सेंटेंस है, ठीक है। सवाल पूछा जा रहा है जिसका जवाब मैं हाँ या ना में नहीं दे सकता, राइट। तो यहाँ पे फॉर्मेशन क्या रहेगी, question word, main word, doer और एक्शन, राइट। क्वेश्चन वर्ड क्या है यहाँ पे, अब मुझे उन्हें क्या जवाब देना चाहिए। सो, यहाँ पे जो क्वेश्चन वर्ड है ना वो क्या नहीं है, क्वेश्चन वर्ड है क्या जवाब, ठीक है। सो व्हाट रिप्लाई, फिर आएगा मेन वर्ड शुड, फिर आएगा डूअर आई, अब आएगा एक्शन देना, ठीक है। So what reply should I give him now, ठीक है। अगर आप इसको ये बोलो कि सर ये इसमें मज़ा नहीं आ रहा, रिप्लाई देने को ही हम एक एक्शन की फॉर्मेशन में अगर हम ले तो कैसे बनाएंगे, सिंपल यही तरीका बनेगा। तो व्हाट आएगा, क्या देना चाहिए, क्या के लिए क्वेश्चन वर्ड व्हाट, फिर आएगा शुड, ठीक है, व्हाट शुड, फिर आ जाएगा एक्शन। अब यहाँ पे एक्शन रिप्लाई देने को सिर्फ रिप्लाई भी बोल सकते हो आप। So what should reply I give, इस तरीके से, what should I reply, sorry what should I reply. तो यहाँ पे क्या होगा, क्वेश्चन वर्ड, मेन वर्ड, फिर डूअर, फिर एक्शन। तो यहाँ पे मैंने छोटी सी गलती कर दी विच वाज एक्सेप्टेबल, यार मैं भी इंसान हूँ। सो यहाँ पे क्वेश्चन वर्ड है व्हाट, फिर मेन वर्ड लगेगा शुड, फिर डूअर लगेगा आई, फिर एक्शन लगेगा रिप्लाई। अगर आपको गिव रिप्लाई नहीं ऐड करना है तो so what should I reply, मुझे क्या जवाब देना चाहिए। अब नाउ को आप पहले लगा दो या एंड में लगा दो, ठीक है, मैंने बाद में लगा दिया। तो दोनों तरीके से मैंने बताया। I was shocked, मैं चौंक गया था। What reply should I give him now, ये भी सत्य, ये भी तरीका सही है। So what should I reply him now, ये भी तरीका सही है, ठीक है। उन्होंने कहा, he said, he did say, past indefinite sentence, formation he did say, so did छुपा से के अंदर सेकंड फॉर्म बन गई। He said चिंता मत करो, मुझे ये पहले से ही पता था, पता है, सॉरी, चिंता मत करो, मुझे ये पहले से ही पता है, ठीक है। तो जो पहला सेंटेंस है चिंता मत करो, ये सेंटेंस है देखो डू वाला, जहां पे हम किसी को कुछ करने के लिए बोलते हैं। अब अगर मैं किसी को कुछ करने के लिए बोल रहा हूं तो डू छुपेगा, कोई चेंज नहीं आएगा एक्शन में। लेकिन जब मैं किसी को कुछ ना करने के लिए बोल रहा हूं तो डू बाहर निकल के आ जाएगा। So don't worry, do not worry, चिंता मत करो, <clears throat> मुझे, मुझे ये पहले से ही पता था, ठीक है। तो यहाँ पे ये सेंटेंस कौन सा है, मुझे पहले से ही पता है, ठीक है, मतलब ये मैं पहले से ही जानता हूँ। तो ये प्रेजेंट इंडेफिनिट सेंटेंस है कि ये चीज़ तो मैं पहले से ही जानता हूँ। So doer main word action की फॉर्मेशन रहेगी, आई मतलब डूअर, मैं आई, फिर लगेगा मेन वर्ड डू, ठीक है। एक्शन क्या है यहाँ पे, जानना, ठीक। अब ये जो ऑलरेडी है आप इसको बाद में भी लगा सकते हो या फिर आप एक्शन से पहले लगा सकते हो। मैंने कई वीडियोस में बोली हुई है कि ऐसी चीज़ें होती हैं आप चाहो एंड में लगा दो या एक्शन से पहले, जैसे नेवर, ऑलरेडी, जस्ट, इस तरीके की चीज़ है। सो <clears throat> आई do know आना चाहिए, doer main word action, do छुपा नो के अंदर और सिंपल बना। I know this already, ये भी सही है। और अगर आपको ऑलरेडी बीच में लगाना है तो वो एक्शन से पहले लगेगा। एक्शन क्या है, know, I already know this, इस तरीके से, ठीक है। तो सेंटेंस बना, उन्होंने कहा चिंता मत करो, मुझे ये पहले से ही पता है। He said don't worry, I already know this.
मैं आपको अपनी माँ की एक घटना के बारे में बताता हूँ, ठीक है। अब ये जो सेंटेंस है ये बहुत ही कॉमन और बहुत ही यूज़फुल स्ट्रक्चर है। मैं ये करता हूँ, मैं वो करता हूँ, या फिर हम, हम ये करते हैं, तो ये ना वो वाले सेंटेंस है लेट अस वाले, ठीक है, लेट वाले। जैसे कि मैं बोलूँ ना, आ, मैं तुम्हारी हेल्प करता हूँ। एक तो तरीका यहाँ पे ताहे तीहे पे कंफ्यूज नहीं होना है, बिल्कुल भी नहीं होना है कि ये प्रेजेंट इंडेफिनिट वाला सेंटेंस है ही नहीं। ये फ्यूचर इंडेफिनिट की फॉर्मेशन में आप बना सकते हो कि I will tell you one thing, कि मैं तुम्हें एक बात बताता हूँ। ये तरीका बिल्कुल सही है, ठीक है, क्योंकि ताहे तीहे लग रहा है। लेकिन अगर मान लीजिए मैं बैठा हुआ हूँ और मतलब मैं पढ़ा रहा हूँ, फॉर एग्जांपल मैं पढ़ा रहा हूँ किसी क्लास में और किसी बच्चे ने एक सवाल पूछा, ठीक है, और मैं बोला कि ठीक है मैं इसका, मैं इसका जवाब देता हूँ। तो जब मैंने बोला कि मैं इसका जवाब देता हूँ तो मतलब इसमें ये मेरा जर्नल नहीं है कि मैं इसी सवाल का जर्नली जवाब देता रहता हूँ, नहीं। मैंने उसको जब मैंने बोला कि मैं इसका जवाब देता हूँ मतलब मैं अभी दूंगा, चाहे अगले सेकंड दूँ, अगले मिनट दूँ, वो एक अलग चीज़ है। लेकिन सेंटेंस कौन सा है, फ्यूचर इंडेफिनिट, ठीक है। तो ये, ये जो तरीका है, मैं आपको अपनी माँ की, अ, अपनी माँ की एक घटना के बारे में बताता हूँ। ये सेंटेंस आप फ्यूचर इंडेफिनिट में बना सकते हो, क्योंकि अब ये बताएगा, राइट, इसका ये जर्नल काम तो नहीं है कि जनरली अपनी माँ की घटना के बारे में बताता है, नहीं, ये अभी बताएगा। So I will tell you, ये भी बन जाएगा, I will tell you about one incident of my mom, ये सेंटेंस भी सही है। और ऐसी चीज़ों को आप लेट से भी बोल सकते हो, ठीक है, कि अगर मैंने किसी को, अगर मान लीजिए मैं बैठा हुआ हूँ, मेरे सामने प्लेट्स रखी हुई हैं और दूसरा कोई बंदा उठ के आ रहा है प्लेट लेने के लिए, तो मैं वहाँ पे बोल सकता हूँ बी सीटेड, बैठे रहो, I will give you, I will pass, मैं दे देता हूँ, इस तरीके से। सेकंड, मैं लेट का भी यूज़ कर सकता हूँ, okay let me give you, ऐसे। सो मैं आपको अपनी माँ की एक घटना के बारे में बताता हूँ, लेट से शुरू करते हैं। लेट मी टेल यू, मैं आपको बता देता हूँ, इस तरीके से। टिपिकल मतलब देखोगे तो मुझे बताने दो आपको, ये निकलेगा, लेकिन ऐसी कैजुअल चीज़ों में ये चीज़ यूज़ होती है। Let me tell you about, मैं आपको बताता हूँ किस चीज़ के बारे में। Let me tell you about one incident of my mom, ठीक है, अपनी, आ, मतलब अपनी माँ की एक घटना के बारे में, राइट। अब वन की जगह आप एन भी लगा सकते थे, ठीक है। Let me tell you about an incident of my mom, ये सेंटेंस भी बिल्कुल सही था कि मैं आपको अपनी माँ की एक घटना के बारे में बताता हूँ। मैं अमृतसर में था, सिंपल पास्ट सेंटेंस है, कोई इसमें एक्शन नहीं है। सो, किसकी बात कर रहे हैं, फिर मेन वर्ड, फिर वो क्या था। सो, मैं अमृतसर में था, आए, उसके साथ मेन वर्ड वॉज, अब मैं क्या था, अमृतसर में, इन अमृतसर, और मैं प्रसिद्ध था, ठीक है, और के लिए एंड लगाया और सेंटेंस बना मैं प्रसिद्ध था। सिंपल पास्ट का अगेन सेंटेंस, किसकी बात कर रहे हैं, मेन वर्ड, फिर वो क्या था, आई की बात कर रहे हैं, आई, आई के साथ मेन वर्ड वॉज, क्या था, प्रसिद्ध। So I was famous. So मैं अमृतसर में था और मैं प्रसिद्ध था, I was in Amritsar and I was famous.
मैंने अपनी माँ से मोल भाव न करने के लिए कहा था, ठीक है। अब ये चीज़ की फॉर्मेशन मैंने कई बार बताई हुई है, शायद कल या परसों की वीडियो में भी ऐसी फॉर्मेशन आई थी कि जब मैं किसी से कुछ करने के लिए बोलता हूँ कि मैंने ये चीज़ उसको करने के लिए कही, ठीक है, सो I told, फिर आएगा मैंने किससे कही, ठीक है, फिर टू और फिर क्या करने के लिए, ठीक है। समझ में आया कि मैंने कही उससे ये चीज़ ना करने के लिए, तो पहले मैंने कही I told, फिर किससे कही, ठीक है, फिर टू और फिर क्या करने के लिए कहा। अगर इसी के नेगेटिव फॉर्म हो, ठीक है, सो मैंने किससे कहा, फिर नॉट, ठीक है, फिर टू और क्या करने के लिए नहीं कहा, याद रखना। सो मैंने अपनी माँ से मोलभाव ना करने के लिए कहा, ठीक है। सो जो पहला है I told, I did tell आना चाहिए, मैंने कहा, तो डिड छुपा टेल के अंदर, I told, किसको कहा, my mom, ठीक है। अब कोई चीज़ ना करने के लिए कहा है तो नेगेटिव है, so I told my mom, फिर आया नॉट, फिर आएगा टू, ठीक है। अब आएगा क्या करने के लिए नहीं कहा था, बार्गेन, ठीक है। So I told my mom not to bargain, बस समझ गए, ठीक है। अगर मैंने ये बोला होता कि मैंने अपनी माँ को बार्गेन करने के लिए कहा, तो सिर्फ नॉट हट जाता, I told my mom to bargain, इस तरीके से, ठीक है। सो यहाँ पे did not नहीं आएगा, ठीक है, क्योंकि ये I told अलग सेंटेंस है और बाकी का जो है मोलभाव ना करने के लिए ये एक अलग है, ठीक। So I told my mom not to bargain, मैंने अपनी माँ को बार्गेन ना करने के लिए, मोलभाव ना करने के लिए कहा था। मैंने अपनी माँ को बाजार, मैं अपनी माँ को बाजार ले गया और उनसे पूछा, पास्ट इंडेफिनिट सेंटेंस है, दो सेंटेंस हैं इसमें, और उनसे पूछा। अब ये दूसरा वाला जो है इसमें मैंने दोबारा से डूअर का यूज़ नहीं करा है क्योंकि एक ही कॉन्टेक्स्ट में चलता हुआ आ रहा है, दो दो बार आपको डूअर मेंशन करने की ज़रूरत नहीं है, सेम English में भी होगा, ठीक है। सो मैं अपनी माँ को बाजार ले गया, past indefinite, doer main word action, doer कौन है, मैं, I did. अब किसी को कहीं लेकर जाना टेक का यूज़ होता है, ठीक है, डिड छुपा टेक के अंदर, एक्शन यहाँ पर टेक है, डिड छुपा टेक के अंदर टुक बन गया। I took my mom to market, मैं अपनी माँ को बाजार लेकर गया और उनसे पूछा, एंड फिर एंड लगाया, मैंने उनसे पूछा, I did ask आना चाहिए, डिड छुपा आस्क के अंदर आस्क्ड बन गया, और दो दो बार डूअर लगाने की जरूरत नहीं है, सो आई को भी हटा दो, सिंपल सा एंड आस्क्ड हर, और उनसे पूछा, ठीक है। तो गला सूख जाता है। <laughs> क्या आप रोज सेब खाती हैं? अब ये एक टिपिकल सेंटेंस है प्रेजेंट इंडेफिनिट का कि क्या आप रोज सेब खाती हैं, ठीक है। ताहती है इसे भी समझ में आ रहा है और जर्नल चीज़ की बात चल रही है और यहाँ पे सवाल पूछा जा रहा है जिसका जवाब मैं हाँ या ना में दे सकता हूँ। तो जब भी ऐसा सवाल आए तो दिमाग में एक चीज़ हमेशा आनी चाहिए, मेन वर्ड सबसे पहले आएगा कोई भी सवाल जब हाँ या ना में जवाब जिसका दिया जा सकता है, ठीक है। सो सबसे पहले इसकी फॉर्मेशन देख लेते हैं, क्या फॉर्मेशन होगी। Main word doer action, main word doer action. क्या आप रोज सेब खाती हैं, मेन वर्ड लगेगा डू, क्योंकि यू की बात चलेगी प्रेजेंट इंडेफिनिट में, यू के साथ डू लगेगा। Main word do, doer you, action क्या है, खाना, ईट, ठीक है।
क्या हुआ? Main word doer action. Do you eat, क्या आप खाती हैं एप्पल डेली, ठीक है, क्या आप रोज सेब खाती हैं, ठीक है, do you eat apple daily, क्या आप रोज सेब खाती हैं। उन्होंने कहा कि सेब बाजार में है ही नहीं, ठीक है, तो पहला सेंटेंस उन्होंने कहा, पास्ट इंडेफिनिट है, she did say, doer main word action, did छुपा से के अंदर, सेट सेट बन गया। She said, उन्होंने कहा कि दैट, ठीक है, सेब बाजार में है ही नहीं, ठीक है। अब किसी चीज़ की, जब मैंने बताया हुआ है कि हम जब किसी भी चीज़ की प्रेजेंस की, एग्जिस्टेंस की बात करते हैं तो देयर से आप सेंटेंस शुरू करो, ठीक है, ऐसे देयर से शुरू करो। और अगर हम किसी चीज़ की प्रेजेंस ना होने की भी बात करते हैं तो भी देयर से सेंटेंस बनेगा। तो ये सेंटेंस दो तरीके से बन सकता है। She said that, उन्होंने कहा कि there are no apples in market, ये भी बन सकता है कि there are no apples in market, ठीक। दूसरा तरीका मैं आपको, आपको बताऊं, एप्पल्स आर नॉट देयर, सेब है ही नहीं इन मार्केट, ठीक है। सो देयर से शुरू करोगे तो भी बन जाएगा। और अगर आप चाहो तो मैं किस चीज़ की एग्जिस्टेंस प्रेजेंस की बात कर रहा हूँ वो लगा दो पहले, ठीक है, और फिर देयर का यूज़ करो, ठीक है। लेकिन जब इस तरीके की बात करोगे, अगर देयर को आपको बीच में लगाना है तो मैंने बताया हुआ था देयर अगर शुरू में लगाओगे तो देयर के तुरंत बाद मेन वर्ड आएगा, हेल्पिंग वर्ब आएगी। लेकिन अगर आपको देयर बीच में लगाना है तो ऐसा नहीं होगा, ठीक है। ठीक, जैसे यहाँ पे हुआ there are, uh, there are not, uh, sorry apples are not there in market, अगर देयर लगाओगे there are no apples in the market, इस तरीके से बनेगा। जैसे मैंने पेन का एग्जाम्पल लिया, ठीक है, uh, there is a pen in my bag, ठीक है, there is a pen in my bag. अगर मैं इसको देयर को बीच में लेकर जाऊं, लेकर जाऊं, अ पेन इज देयर, तो इज लगा पहले, अ पेन इज, फिर आएगा there, a pen is there in my bag, इस तरह से, ठीक है। देयर से शुरू करोगे, हेल्पिंग वर्ब देयर के बाद आएगी, देयर को बीच में लेकर जाओगे तो पहले हम किसकी एग्जिस्टेंस की बात कर रहे हैं वो आएगा, और फिर हेल्पिंग वर्ब आएगा, और फिर देयर आएगा। अगर नेगेटिव है तो हम किसकी बात कर रहे हैं ना होने की, वो चीज़ आएगी, फिर मेन वर्ड आएगा, फिर नॉट आएगा, और फिर देयर आएगा। ये इसकी एक सिंपल सी फॉर्मेशन है, याद रखना, बहुत सिंपल है और बहुत ही ज़्यादा यूज़ होती है। सो, उन्होंने कहा कि सेब बाजार में है ही नहीं, she said that apples are not there in market, क्योंकि उस समय सेब 200 प्रति किलो थे, मतलब 200 रुपये किलो थे, इस तरीके से, ठीक है, 200 प्रति किलो, ठीक है, क्योंकि उस समय सेब 200 प्रति किलो थे। क्योंकि के लिए बिकॉज लगाओ, साइड में कर दो, सेंटेंस पकड़ेंगे, उस समय सेब 200 प्रति किलो थे, ठीक है। उस समय के लिए, उस समय के लिए भी अगर आप चाहो तो दैट टाइम भी लगा सकते हो और उसको छोड़ सकते हो, बिकॉज दैट टाइम ऐसे भी बना सकते हो, और अगर आप चाहो दैट टाइम को एंड में भी लगा सकते हो, ठीक है। सेंटेंस है हमारा, सेब 200 रुपये किलो थे, 200 प्रति किलो थे, ठीक है। सेंटेंस है ये आपका सिंपल प्रेजेंट, कोई एक्शन तो है ही नहीं। तो किसकी बात कर रहे हैं, फिर मेन वर्ड, फिर वो क्या थे। सो किसकी बात कर रहे हैं, सेब, एप्पल्स, मेन वर्ड लगेगा वर, ठीक है, एप्पल्स वर। अब वो क्या थे, दो सौ प्रति किलो मतलब पर KG. So apples were two hundred पर केजी। अब दैट टाइम को मैंने एंड में लगा दिया, आप चाहो तो बिकॉज के साथ भी लगा सकते हो, because that time apples were two hundred पर केजी। ये दोनों ही सेंटेंस की फॉर्मेशन बिल्कुल सही है, ठीक है। सो ये थे आज के सेंटेंसेस। आई होप वीडियो आपके लिए यूजफुल रही होगी। कोई भी डाउट हो, कोई भी कंफ्यूजन हो, प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जाइए, वहाँ मुझसे पूछिए। वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, नए हैं लाइक सब्सक्राइब दोनों कीजिए। Thank you.